हेलो दोस्तों, जैसा कि आजकल जितने भी फॉर्म फिलअप किए जा रहे हैं सारे के सारे ऑनलाइन मोड में किए जा रहे हैं। वहाँ पे photo and signature upload करने में बहुत दिक्कत होती है कैंडिडेट को, और जैसा कि 15 से 20% एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो रिजेक्ट हो जाता है जस्ट बिकॉज ऑफ कि photo and signature सही से अपलोड नहीं हुआ है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि कैसे करते हैं resize photo and signature को वो लैपटॉप और मोबाइल में, फ़ोटो में डेट कैसे ऐड करते हैं, नेम कैसे ऐड करते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट डिटेल में देखेंगे। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का नोटिफिकेशन चैनल पे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है, लेटेस्ट एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे एसएससी का आ रखा है, CHSL का, जिसमें कि यहाँ पे कैंडिडेट के लिए दिया हुआ है कि आप ये सब फ़ोटो यहाँ पे अपलोड नहीं कर सकते हैं, और यहाँ पे एक स्पेसिमेन दिया हुआ है कि आप ऐसा फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। तो अगर एक्स्ट्रा कलर फ़ोटो है तो ये रिजेक्ट हो जाता है, ब्लर फ़ोटो है तो रिजेक्ट हो जाता है, डार्क है या फिर बहुत ज़्यादा छोटा हो या फिर गॉगल्स पहन के आपने फ़ोटो खिंचा लिया तो ऐसा फ़ोटो रिजेक्ट हो जाता है। अगर आपने फ़ोटो स्कैन कर लिया और इस प्रकार से आपने अपलोड कर दिया, रिसाइज तो कर लिया लेकिन अपलोड आपने इस प्रकार कर लिया तो दिक्कत है, आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो अगर हम देखें CHSL की नोटिफिकेशन में यहाँ पे, तो यहाँ पे मेंशन किया हुआ है कि जो एप्लीकेशन फॉर्म जो फिलअप किया जाएगा उसमें फ़ोटो जो है आपका 20 KB से 50 KB तक ही अपलोड करना है, या फिर वहाँ पे डायमेंशन दिया हुआ है 3.5 सेंटीमीटर से विड्थ एंड 4.5 सेंटीमीटर हाइट। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि एक सेंटीमीटर जो होता है वो 37.7 पिक्सल के अकॉर्डिंग बराबर होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। दूसरा जो हमारा एप्लीकेशन फॉर्म है यहाँ पे कि ये है राजस्थान का टेक्निकल हेल्पर, तो यहाँ पे भी मेंशन किया हुआ है कि डायमेंशन जो आपका 200 बाई 230 पिक्सल का होना चाहिए और फोटो की साइज़ जो है 20 KB से 50 KB के बीच में होना चाहिए, और सिग्नेचर आपका 140 बाई 60 पिक्सल का, साथ में सिग्नेचर की जो साइज़ है वो 10 KB से 20 KB के बीच में होनी चाहिए, यानी कि लेस देन 10 KB आपका अपलोड नहीं होगा और वो रिजेक्ट हो जाएगा। तो, तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हम लोग लैपटॉप में देख लेते हैं, या फिर अगर आप मोबाइल में देखना चाहते हो तो आप स्किप करके आप देख सकते हो। तो यहाँ पे हम सबसे पहले एक एग्जांपल ले लिए हैं, यहाँ पे 200 बाई 300 पिक्सल का एक फ़ोटो ले लेते हैं, और यहाँ पे मैंने एक फ़ोटो को, डमी फ़ोटो को स्कैन किया है और वो पीडीएफ फॉर्मेट में आ गया है। तो अब यहाँ पे पीडीएफ को ओपन करके देखते हैं कि हमारा फ़ोटो कैसा स्कैन हुआ है। तो पीडीएफ को जैसे आप देख सकते हो कि फ़ोटो कुछ इस प्रकार हो गया। अब ऐसा अगर अपलोड करेंगे रिसाइज करके तो वो तो रिजेक्ट हो जाएगा। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, विंडोज़ शिफ्ट एस, यानी कि यहाँ पे स्नैप एक ले लेंगे यहाँ से इसका, और इसको सिर्फ और सिर्फ फ़ोटो को ही लेंगे, उस एरिया को सेलेक्ट करके आप यहाँ पे सिंपली ओके करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा कि आपका स्क्रीनशॉट ले लिया गया, स्नैप हो गया। तो इसको आप एडिट कर सकते हो और यहाँ पे सेव कर सकते हो। तो मेरा फ़ोटो मैंने इसको इस प्रकार स्नैप ले लिया, यहाँ पे सेव बटन पे क्लिक कर लेते हैं, कंट्रोल एस बटन दबा करके आप सेव कर सकते हो। और यहाँ पे आप पीएनजी मोड में भी सेव कर सकते हो। मैं यहाँ पे एक डेस्कटॉप फोल्ड डेस्कटॉप फाइल पे मैं सेव कर लेता हूँ और यहाँ पे कुछ मैं नाम मेंशन कर लेता हूँ, आप अपने हिसाब से नाम कुछ मेंशन कर लो। और उसके बाद आप यहाँ पे इमेज का फॉर्मेट सेलेक्ट कर लो। तो यहाँ पे तीन फॉर्मेट है, PNG, JPG, GIF। तो मैं यहाँ पे जेपीजी सेलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि जितने भी एप्लीकेशंस फॉर्म है वहाँ पे आपको जेपीजी फॉर्मेट में ही अपलोड करना पड़ता है फ़ोटो। तो मैं यहाँ पे सेव कर लिया हूँ अपने डेस्कटॉप पे, जैसा कि आप देख सकते हो मेरे डेस्कटॉप पे फाइल आ चुकी है नोटिफिकेशन के नाम से पे।
तो दोस्तों आप देख लेते हैं फ़ोटो को एडिट कैसे करें। तो मेरे पास एक फ़ोटो है जिसका साइज़ जो है वो आपको 1.4 पॉइंट एमबी है, आप यहाँ पे देख सकते हो। नहीं तो मैं आपको प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक करके आप देख सकते हो। आप जैसे इमेज की है, ये इमेज के राइट क्लिक कर लो। राइट क्लिक करने के बाद आप प्रॉपर्टीज़ पे चले जाओ। प्रॉपर्टी में जाने के बाद आप देख सकते हो कि इमेज की साइज़ कितनी है। तो यहाँ पे आपको मैं दिखा रहा हूँ 1.4 के लगभग आपका है यहाँ पे। तो ये 1.4 पॉइंट एमबी का इमेज है, ये काफ़ी बड़ी इमेज है। इसको अब हमें रिसाइज करनी है 20 से 50 के के बीच में। तो इसको सिंपली कर लेते हैं राइट क्लिक। राइट क्लिक करने के बाद ओपन विथ पेंट कर लेते हैं। तो इमेज जो है कुछ इस प्रकार ऐसा खुल गया है। तो ये काफ़ी बड़ा है और यहाँ पे दिख नहीं रहा, तो इसको देखने के लिए आप जूम आउट कर सकते हो। बट यहाँ पे मैं सीधा रिसाइज कर लेता हूँ। रिसाइज बटन पे यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे क्लिक कर सकते हो। ये विंडोज़ 11 है तो कुछ इस प्रकार है। आप विंडोज़ 11, विंडोज़ 10, 7 सब में देख सकते हो। यहाँ पे रिसाइज बटन रहेगा, आप वहाँ पे क्लिक कर सकते हो। तो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दे रखा है। हॉरिजॉन्टल की मीन्स हो गया कि इसका विड्थ और वर्टिकल मीन्स हो गया इसका हाइट। तो यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल लिया है two hundred by three hundred pixel का यहाँ पे मुझे बनाना है। तो यहाँ पे मैं पिक्सल को सेलेक्ट कर लूँगा और फिर हॉरिजॉन्टल में आप यहाँ पे विड्थ की डाल दो पिक्सल। तो यहाँ पे जो भी पिक्सल डालोगे उसके अकॉर्डिंग आपका इमेज जो है रिसाइज हो जाएगा। तो यहाँ पे जो मेंटेन एस्पेक्ट रेशियो है, अगर आप इसको अनचेक नहीं करोगे तो ये क्या होगा कि आप कोई एक सेलेक्ट करोगे एक्सिस, दूसरा एक्सिस ऑटोमेटिक ले लेगा। तो यहाँ पे मैं इसको अनचेक कर लेता हूँ और उसके अकॉर्डिंग मैं अपना जो एग्जांपल लिया था कि वर्टिकल आपका थ्री हंड्रेड टू हंड्रेड हो और हॉरिजॉन्टल थ्री हंड्रेड हो, तो मैं उस पर क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद मेरा कुछ फ़ोटो इस प्रकार आ गया। तब इसको मैं क्या कर लेता हूँ, पहले सेव कर लेता हूँ कि सेव करके देखता हूँ कि इमेज की साइज़ क्या हुई। तो इमेज की देख सकते हो, सेव एज पे जैसे ही क्लिक किया तो यहाँ पे चार पांच ऑप्शन आ रहे हैं किस फॉर्मेट में आप इमेज को सेव करना चाहते हो। तो मैं सिंपली जेपीजी फॉर्मेट में सेलेक्ट कर लेता हूँ। आप अगर विंडोज़ 10 यूज़ कर रहे हो तो यहाँ पे आपको चूज करना होगा कि आपको जेपीजी सेलेक्ट करना है या फिर या फिर कोई भी इमेज का फॉर्मेट जो भी आप जिस फॉर्मेट में, तो मैं कहूँगा जेपीजी सेलेक्ट करो। तो यहाँ पे देखिए मैंने जैसे ही सेव किया, यहाँ पे आपका इमेज की साइज़ देखिए सिक्सटीन के बी हो गया। तो मतलब मुझे चाहिए था ट्वेंटी के बी से फिफ्टी के बी के बीच में। तो हमें क्या करना होगा अब कि इमेज का जो साइज़ है वो आपका ट्वेंटी के बी से फिफ्टी के बी के बीच में हो जाए। तो अब आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे रिसाइज बटन पे जाना है, क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको परसेंटेज में हंड्रेड परसेंट यहाँ पे रहेगा, इसको आपको इंक्रीज कर लेना है क्योंकि साइज़ को भी हम क्या इंक्रीज करना है। तो मैंने वन थर्टी परसेंट पे क्लिक कर दिया। वन थर्टी, वन थर्टी पे देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, तो इमेज का जो साइज़ है ट्वेंटी थ्री के बी हो गया। तो यानी कि ट्वेंटी के बी से फिफ्टी के बी के बीच में आ गया। तो वहाँ पे परसेंटेज में अगर आप डिक्रीज करते हो, लाइक हंड्रेड से एट्टी करते हो, तो आपका इमेज का साइज़ जो है वो रिसाइज हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो आप वहाँ से रिसाइज कर सकते हो घटा बढ़ा करके। तो दोस्तों आप देख लेते हैं यहाँ पे कि इमेज में नेम कैसे ऐड करें। तो सेम इमेज को पेंट में ओपन कर लेना है और नीचे का पोर्शन को थोड़ा सा ड्रैग कर लेना है। उसके बाद रिबन में आप देख सकते हो वहाँ पे ए लिखा हुआ है, टेक्स्ट मतलब मीन्स होता है टेक्स्ट एरिया। तो वहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है पहले। उसके बाद यहाँ पे आकर के कुछ अपना जो नाम या फिर पहले डेट लिख लेते हैं, फ़ोटो का डेट क्या होता है। तो यहाँ पे जो मैं डेट लिख लेता हूँ, लाइव आज का डेट लिख लेता हूँ। तो मैं डेट यहाँ पे लिख लिया। फिर इसके आगे मैं यहाँ पे अपना इसको थोड़ा सेलेक्ट करके आप यहाँ पे देख सकते हो, इसकी साइज़ बढ़ा सकते हो, या फिर बोल्ड में कर लेता हूँ और इसकी साइज़ भी बढ़ा सकता हूँ। तो मैं इसकी साइज़ थोड़ा सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पे।
सिक्सटीन एटीन सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये अभी देखिए कुछ ज़्यादा ही बड़ा हो गया। तो इसको क्या करना है, पहले जो टेक्स्ट एरिया है उसको थोड़ा यहाँ पे क्रॉस बटन से क्लिक करके आप यहाँ पे इसको रिसाइज कर सकते हैं। तो पहले इस इमेज को भी थोड़ा सा आगे पीछे कर लो अपने अकॉर्डिंग कि अगर आपको यहाँ पे नाम लिखना है तो। तो यहाँ पे मैं क्या कर लूँ कि अब जीरो जहाँ पे जीरो एट है उसके आगे मैं अपना नाम लिख लेता हूँ। तो वहाँ पे मैं यहाँ पे नाम लिखता हूँ MyCore Notification, आप अपना नाम लिख लो यहाँ पे। तो इसको नाम लिखने के बाद इसको क्या करना है, आपको सिंपली सेंटर में लाना है। तो जो भी टेक्स्ट एरिया है उसको आप अपने हिसाब से यहाँ पे एडजस्ट कर लेना है और इस प्रकार करना है ताकि इसका जो जो पोर्शन है वो सेंटर में रहे। तो पहले मैं इसको फिट कर लेता हूँ अपने फ़ोटो के विड्थ के अनुसार। फिर उसके बाद यहाँ पे आप सिंपली वहाँ पे जा कर के इसको पूरा होल सेलेक्ट कर लीजिए, पहले कंट्रोल लेकर के। फिर यहाँ पे देखिए सेंटर वाले पे क्लिक कर लेना है, तो इसकी अलाइनमेंट जो है वो सेंटर में आ जाएगी। तो ये देखिए कुछ इस प्रकार मेरा आ गया। तो इसको क्या करना है, फिर से जो नीचे का अगर आपको कुछ बड़ा या आगे पीछे दिख रहा तो आप इसको रिसाइज कर लो यहाँ पे। फिर इसको आपको सिंपली कंट्रोल एस बटन दबा के सेव कर लेना है। तो जैसे आप कंट्रोल एस बटन दबाओगे तो सेम इमेज सेव हो जाएगा। आप यहाँ पे सेव एज पे क्लिक कर सकते हो। तो यहाँ पे फाइल पे जा करके क्लिक करके आप देखें यहाँ पे सेव एज पे क्लिक करना है। फिर से आपके पास फॉर्मेट रहेंगे तो आप किसी भी फॉर्मेट में आप सेव कर सकते हो। Simply J P G format is best, क्योंकि सारे एप्लीकेशन फॉर्म में वही लगता है। तो आप अगर विंडोज़ टेन यूज़ करें तो यहाँ से आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे फिर मैं नाम लिख लेता हूँ क्योंकि ऑलरेडी मेरा नाम लिखा हुआ था। फिर मैं दूसरा नाम यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ क्योंकि इसमें डेट है, तो विद डेट आप सेलेक्ट करके फिर आपको सेव कर लेना है। तो एक बार आप अपलोड करने से पहले एक बार यहाँ पे ओपन करके ज़रूर चेक कर लो। तो मैं यहाँ पे देखिए कैसे आ रहा है मेरा नाम। तो यहाँ पे नाम जो है डेट दोनों आ गया, सेंटर में है, तो प्रॉपर अलाइनमेंट है, तो इसे कोई रिजेक्ट नहीं कर सकता है बिकॉज सब कुछ यहाँ पे क्लियर के तरीके से दिख रहा है। तो अब देख लेते हैं यहाँ पे सिग्नेचर के बारे में, कैसे सिग्नेचर को एडिट करें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सिग्नेचर की साइज़ जो है वो हंड्रेड फोर्टी एट के बी के प्लस है। तो यहाँ पे क्या करना है, आप राइट क्लिक करके भी देख सकते हैं यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ में कि इसकी साइज़ क्या है। तो आप देख सकते हो वन फोर्टी सिक्स के बी के बीच में यहाँ पे साइज़ है। तो इसको फिर से एडिट करना होगा क्योंकि हमने जो एग्जांपल ले रखा है उसमें साइज़ कितनी चाहिए, टेन के बी से ट्वेंटी के बी के बीच में चाहिए। तो इसको भी आपको सेम प्रोसीजर यहाँ पे अपनाना है। ओपन कर लेना है इसको पेंट के साथ। पेंट में जैसे ही ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार दिख रहा है सिग्नेचर इमेज। तो फिर से ये बड़ा इसको जूम आउट कर लो, या फिर फिर आप यहाँ पे सिंपली पिक्सल में जा करके जो भी आपने पिक्सल को यहाँ पे सेलेक्ट किए हो, जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म में दिया रहेगा उसी को आप देख लो। तो यहाँ पे one forty by sixty pixel हमें चाहिए, तो one forty by six sixty, तो यहाँ पे वन फोर्टी विड्थ दिया हुआ है। तो हॉरिजॉन्टल में यहाँ पे मैं कर वन फोर्टी सेलेक्ट कर लूँगा। तो यहाँ पे वर्टिकल में सिक्सटी सेलेक्ट करना है। तो जैसे आप वन फोर्टी इंटर करोगे तो ये ऑटोमेटिक ले लेगा। तो इसके लिए क्या करना है, मेंटेन एस्पेक्ट रेशियो को अनचेक कर लेना है और यहाँ पे वर्टिकल अलाइन पे सिक्सटी कर लेना है। तो आपके सामने देखिए साइज कुछ इस प्रकार सिग्नेचर का जो है वो आ गया है। तो इसको जब सेव एज कर लो, आप सिंपली सेव एज पे क्लिक करके फॉर्मेट दिया हुआ है, सिंपली जेपीजी सेलेक्ट करके आप यहाँ पे सेव कर लो डेस्कटॉप पे। तो मैं यहाँ पे सिंपली यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये रिसाइज्ड इमेज है।
क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी मैंने रखा था सिग्नेचर नाम से, तो यहाँ पे रिसाइज करके लिया हूँ। तो अब इसका जो साइज़ है वो काफ़ी छोटा हो गया है, यहाँ पे फोर पॉइंट के बी थी, ये तो रिजेक्ट हो जाएगा क्योंकि टेन के बी से नीचे है। तो हम हमें क्या करना है, यहाँ पे इसकी क्या है साइज़ बढ़ा लेनी है। तो यहाँ पे सिंपली परसेंटेज में जाना है, रिसाइज पे क्लिक करके परसेंटेज में जा करके इसको मैंने टू टाइम्स कर लिया। टू टाइम्स करने के बाद भी मेरा जो साइज़ है वो एट के बी ही हुआ, क्योंकि ऑलरेडी फोर के बी था। तो फिर मैंने इसको और इंक्रीज़ कर लिया। तो इंक्रीज़ करके मैं यहाँ पे देख सकते हैं कि ये ट्वेंटी टू के बी हो गया, तो ये मोर देन हो गया। तो हमें क्या करना है कि अपने अनुसार जो हमें साइज़ जितनी चाहिए उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे थोड़ी सी हिट एंड ट्राई कर लेनी है, और जो साइज़ है वो टेन के बी के बीच में आ जाएगा, टेन के बी से ट्वेंटी के बी के बीच में। तो इसको फिर से सेव कर लेना है सिंपली कंट्रोल एस दबा करके। तो इस प्रकार आप पेंट में जा करके आप सारे इमेज को रिसाइज कर सकते हो अकॉर्डिंग टू नीड, जैसा भी आपको एप्लीकेशन फॉर्म में दिया रहेगा आपको उसी प्रकार से करना है, ज़्यादा कुछ देखना नहीं है। तो अब बात कर लेते हैं कि मोबाइल में कैसे करें। तो चलिए देख लेते हैं मोबाइल में कैसे करें। तो दोस्तों मोबाइल में यहाँ पे एक एप्लीकेशन है रिसाइज इमेज रिसाइजर, तो इसको इंस्टॉल कर लेना, लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे इसमें ऐड आ रहा है, तो ऐड आने से अगर रोकना है तो यहाँ पे क्या कर लेते हैं, हम पहले नेट को कर लेते हैं ऑफ। तो नेट को ऑफ करने के बाद यहाँ पे फाइल को वापस ओपन कर लेंगे इस एप्लीकेशन को। तो इमेज रिसाइज जो ऐप है इसको ओपन कर लिया है। तो यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है कंप्रेस, रिसाइज, क्रॉप, ऑप्टिमाइज यहाँ पे और स्क्वायर फीट, बहुत सारे ऑप्शन हैं। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, रिसाइज करना है। तो रिसाइज करने के लिए यहाँ पे सिंगल या डबल मल्टीपल इमेज को सेलेक्ट कर सकते हो। हमें यहाँ पे सिंगल सेलेक्ट कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे एक सेम इमेज को यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे ओके बटन पे क्लिक करके यहाँ पे देखिए इमेज यहाँ पे खुल गया। तो इसको कंटिन्यू कर लेना है। कंटिन्यू पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने पेज कुछ इस प्रकार खुल जाएगा, जहाँ पे आप देख सकते हैं कि विड्थ और हाइट दिया हुआ है और यहाँ पे ग्रीन कलर का जो बटन दिख रहा है वो आपको अनचेक कर लेना है। तो यहाँ पे पिक्सल और परसेंटेज दोनों है, जैसे कि पेंट में था वैसे यहाँ पे पिक्सल और परसेंटेज है। तो परसेंटेज से भी आप रिड्यूस कर सकते हो इमेज की। तो मैं यहाँ पे पिक्सल पे कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्रीन बटन है, तो अगर मैं कोई एक सेलेक्ट करूँगा तो ऑटोमेटिक दूसरा जो है वो ले लेगा। यह इंडिकेट करता है मेंटेन एस्पेक्ट रेशियो। तो इसको सबसे पहले क्या कर लेना है, अनचेक कर लेना है, क्योंकि आपको एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग यहाँ पे इंटर करना होगा। तो आप इस पर बटन पे क्लिक करके आप यहाँ पे अनचेक हो जाएगा ये। फिर आप विड्थ डाल लो अपने अनुसार और हाइट जो भी आपको एप्लीकेशन में दिया हुआ है। तो यहाँ पे पिक्सल डालने के बाद यहाँ पे कंटिन्यू करने के बाद देखिए आपके सामने यहाँ पे फिनिश, मतलब आपका जो है कि जो इमेज है वो रिसाइज हो चुका है। तो चलिए देखते हैं इमेज का क्या कितना साइज हुआ है रिसाइज। तो देखिए यहाँ पे इमेज हो आज खुल गया है। तो ये जो है थर्टीन के बी तक रिसाइज हो गया है। तो मेरा इमेज जो था वो साइज में छोटा था पहले से, तो इसको रिसाइज करने के बाद ये थर्टीन के बी तक आ गया। तो आप आगे भी कर सकते हो बहुत आसानी से। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। Thank you guys, thanks for watching this video. Subscribe notification, be notified yourself.